दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है वो Arohan Financial Services की तरफ से निकाली गई है। दोस्तों, Arohan Financial Services की तरफ से मेल और फीमेल दोनों के लिए वैकेंसी निकाली गई है और पूरे ऑल ओवर इंडिया के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो आप इंडिया के किसी भी डिस्ट्रिक्ट और किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप अपने स्टेट और अपने डिस्ट्रिक्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और दोस्तों दिए गए इंटरव्यू लोकेशन पर जाके अपना इंटरव्यू दे सकते हैं। अब कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है, किस तरीके से आप इसके लिए अप्लाई करेंगे ताकि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, सारा इन्फॉर्मेशन आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। बस आप इस वीडियो को पूरा देखें और दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रतिदिन आपको इसी प्रकार के जॉब से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। दोस्तों इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल पे आना होगा और दोस्तों गूगल पे आके आपको सर्च करना होगा Arohan Financial Services. जैसे ही दोस्तों आप सर्च करेंगे तो कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो लिखा गया है करंट ओपनिंग का, इस करंट ओपनिंग वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पे क्लिक करेंगे तो फिर से एक नया सा पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यह Arohan Financial Services के तरफ से जो भी वैकेंसी अभी करंट में निकाली गई है वो सारा इन्फॉर्मेशन इस पेज पे आपको मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। दोस्तों पहला जो पोस्ट है वो है असिस्टेंट मैनेजर का है और दोस्तों इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखा गया है वो आपका सीए रखा गया है और इस पोस्ट के लिए आपके पास कम से कम तीन या फिर पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सिंपल सा यहाँ पे जो लिखा गया है अप्लाई नाउ, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करके आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों दूसरा जो पोस्ट है वह आपका सीनियर एजुकेटिव का है और इसके ठीक सामने में इसका क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस दोनों लिखा गया है और आप इसके लिए अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों तीसरा जो पोस्ट है वह आपका मैनेजर का है। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वह आपका असिस्टेंट मैनेजर का है। जो पोस्ट है वह आपका एजुकेटिव असिस्टेंट का है। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वह आपका असिस्टेंट मैनेजर का है। दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है वह आपका असिस्टेंट मैनेजर का है। अगला जो दोस्तों पोस्ट है वह आपका मैनेजर का है। दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है वह आपका असिस्टेंट मैनेजर का है। अगला जो दोस्तों पोस्ट है वह आपका एजुकेटिव असिस्टेंट का है। दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है वह आपका डिप्टी मैनेजर का है। दोस्तों अगला जो पोस्ट है वह जनरल बिजनेस हेड का है। दोस्तों नेक्स्ट जो पोस्ट है वह आपका असिस्टेंट मैनेजर का है। इसके सामने हम क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस और कैसे आप इसके लिए अप्लाई करेंगे उसका लिंक भी दिया गया है, तो आप इस पोस्ट के लिए आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों नीचे जाने के बाद आपको और ढेर सारा पोस्ट और फिर क्वालिफिकेशन ठीक उसके सामने लिखा मिल जाएगा। आप अपने क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के अनुसार आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए आपके पास एक आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए, एक बायोडाटा होना चाहिए।
और लास्ट क्वालिफिकेशन का मार्कशीट होना चाहिए। दोस्तों ये सारे चीज़ आपके पास होने चाहिए, तभी जाकर दोस्तों आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।